आज हमारे पास i20 पेट्रोल कार है जो 2012 मोडल है जिसमें यह एमरोन की बेटरी लगी हुई थी पहले पर अब खराब हो चुकी है हमने चेक करवा लिया है और नहीं बेटरी हम एमरोन की डालने वाल है तो कितनी प्राइज में पड़ेगी वह में इस वीडियो में बताऊंगा आप देख सकते हमारे पास एमरोन की बेटरी लगी हुई थी 2018 की बेटरी थी जो अल्मोश 5 यर राउंड हो चुके थे तो यह बेटरी खराब हो चुकी है सेल तो लग रहा है पर प्रोपर सेल नहीं रगा है कभी-कभी सब कुछ ब्लेंक हो जा रहा है ऐसा प्रोबलम आ रह तो उसमें जो सेल था वो डेड़ हो चुका था बीच में जो सेल आते है उसमें से एक दो सेल डेड़ हो चुके थे उसकी वज़े से जो स्टार्टिंग टॉर्क होता है वो बेटरी जनरेट नहीं कर पा रही थी तो हमें इस वज़े से हमें बेटरी चेंज करनी पड़ी है तो हम अब ही बैटरी चेंज कर वा रहे हैं आप देख सकते हैं इस तरीके से माइनस और प्लस दुनों टर्मिनल हमें निकाल देने हैं और ये बैटरी है वो पूरी ओपन कर लेनी हैं अब हम नई बैटरी की भी बात करेंगे अभी की नई बैटरी है आप देख सकते हैं इस तरीके से पूरा बैटरी कमपार्मेंट हमें देखने को मिलता है अब हम नई बैटरी भी इस तरीके से ला दी है आप देख सकते हैं यह पुरानी बैटरी है जब यह नई बैटरी है इसमें अब कलर का थोड़ा बहुत डिफरंट आ रहा है पहले डार्क कलर था ग्रीन अब लाइट ग्रीन कलर है आप 2023 का मेनुफेक्चरिंग है आप देख सकते हैं लेटेश रभी 45 डीन बैटरी है ये 61 की वारंटी गैरंटी के साथ आती है एमरोन फ्लो बैटरी और अगर प्राइस की बात करे हम तो आप देख सकते हैं 6500 इसकी MRP है ये वारंटी काड है पूरा वारंटी काड देखने को मिलता है जो आप ऊंलाइन वारंटी भी रजीस्टर हो जाती है तो आप उनलाइन वारंटी भी रजीस्टर करवा दे आप देख सकते हैं इसमें 6500 MRP है जिसमें हम बात करके 5200-300 में हमको पड़ेगी